नमस्कार, आपका हमारे YouTube channel पर स्वागत है। रहीम का एक दोहा है, हमले आफताबो वृषे महाताबो यदा मुश्तरी केंद्र खाने त्रिकोणे भवेन्न मानवो दौलतो लश्कराढ्यो बृहत साहबी तस्य खूबी कमाल। तो यह रहीम की खेट कौतुकम पुस्तक से है। खेट का मतलब होता है ग्रह और कौतुक तो उनकी लीला है, मतलब ग्रहों की लीला, ग्रहों का कौतुक। तो उसमें उन्होंने jyotish से संबंधित दोहे लिखे हैं जिनकी भाषा अरबी, फारसी, हिंदी, संस्कृत मिक्स्ड है। तो पहले इसको समझते हैं, इसका अर्थ क्या है, फिर इसके गहरे मतलब क्या है वो मैं बताऊंगा आपको। हमले होता है मेष राशि, एरीज। आफताब है सूर्य, मतलब अगर सूर्य मेष राशि में हो, वृषे महाताबो, वृष राशि में चंद्रमा हो, तो अगर सूर्य मेष राशि में हो और चंद्रमा वृष राशि में हो, यदा मुश्तरी केंद्र खाने त्रिकोणे, और मुश्तरी होते हैं गुरु, तो गुरु यानी बृहस्पति केंद्रों में या त्रिकोणों में हो, केंद्र भाव पहला, चौथा, सातवां, दसवां, या फिर त्रिकोण भाव पहला, पांचवा और नौवां। तो पहला भाव आपको पता है केंद्र स्थान भी होता है, त्रिकोण स्थान भी होता है। भवेन्न मानवो, ऐसा व्यक्ति दौलतो बहुत धनवान होगा, लश्कराढ्यो, लश्कर यानी सेना से युक्त, इसके बाद बहुत सी लोगों की सेना होगी। बृहत साहबी, विशाल मिल्कियत वाला होगा, जमीन जायदाद खूब होगी। तस्य खूबी कमाल है, इस व्यक्ति में कमाल की खूबियां होंगी, बहुत सी विशिष्टताएं होंगी। इसको अब मैं एक्सप्लेन करता हूं थोड़ा। सूर्य मेष राशि में उच्च के हो जाते हैं और चंद्रमा वृष राशि में उच्च के हो जाते हैं, तो दो ल्यूमिनरी जिन्हें कहते हैं प्रकाश के ग्रह, सूर्य दिन में प्रकाश का कारक है और रात में चांद है चंद्रमा, तो सूर्य और चंद्रमा दोनों उच्च के हो गए। तो ये तो हुआ राशियों के हिसाब से। और फिर भाव में क्या कहा है, गुरु अगर केंद्र या त्रिकोण भाव में बैठे हों, तो गुरु जब केंद्र त्रिकोण भाव में किसी में बैठे होंगे तो वो स्ट्रांग हो जाते हैं, बली हो जाते हैं। गुरु वैसे भी नैसर्गिक शुभ है, तो ये पराशरी का नियम है कि जब भी शुभ ग्रह केंद्रों या त्रिकोणों में, मतलब शुभ भावों में बैठते हैं, तो वो स्ट्रांग हो जाते हैं। तो यहाँ पर दो ल्यूमिनरीज स्ट्रांग हो गए और गुरु जो कि सबसे शुभ ग्रह जनरली माना जाता है वो स्ट्रांग हो गया। तो ऐसे व्यक्ति का फिर पक्का है कि उसके पास दौलत की कमी नहीं होगी। अब यहाँ पर लश्कर तो आम ऐसे होते नहीं आजकल, पहले छोटे छोटे राजा होते थे, उनके भी लश्कर होते थे, उनकी भी सेनाएं होती थी। आजकल मतलब है मैन पावर। अब एक मल्टीनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, उसका हेड है, उसके बाद मैन पावर है लाखों लोगों की।
तो वो मतलब है यहाँ पर, मतलब मैन पावर बहुत होगी इसकी, ज़मीन जायदाद खूब होगी और इसमें कमाल की खूबियाँ होंगी, कमाल की विशेषताएं होंगी। कई सारे आपने देखे कि इंडस्ट्रियलिस्ट भी हैं वो, लेकिन वो नई इन्वेंशन भी खुद कर रहे हैं, नई नई चीज़ों में रुचियाँ भी हैं। तो इसका ये मतलब है, इसमें तीन ग्रह लिए गए हैं, सूर्य, चंद्रमा और गुरु। ये तीनों जब स्ट्रांग हों तो फिर ऐसे व्यक्ति में राजयोग है, उसकी ज़िंदगी में राजयोग है, ये समझ लीजिए। धन्यवाद, आप सभी सुखी रहें।